हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। हमारी आज की कहानी का नाम है झूठ। हाँ मैं बदल गई हूँ माँ जी, आपने सही कहा, और मेरे इस बदले हुए रूप की वजह भी तो आप ही हैं ना, सालू ने अपनी सास दमयंती जी से कहा। वह तो मैं देख ही रही हूँ, आजकल जुबान बहुत चलने लगी है तुम्हारी, हर बात का उल्टा जवाब देने लगी हो, दमयंती जी ने गुस्से से कहा। ये कहानी है दमयंती जी और उनकी बड़ी बहू, जो कि पिछले पाँच साल से अपने पति आलोक के साथ नोएडा में अपने ससुराल से दूर रहती थी, क्योंकि आलोक की नोएडा में एक नामी कंपनी में अच्छे पोस्ट पर नौकरी लग गई थी, इसलिए पाँच साल पहले वह शालू और तीन साल के बेटे सोनू को लेकर वहीं शिफ्ट हो गया था। दमयंती जी के छोटे बेटा बहू उनके साथ ही रहते थे। जब सालू शादी करके आई तो दमयंती जी को हर तरह से ही मान सम्मान देती, लेकिन वो हमेशा उसे नीचा दिखाने की कोशिश करती। सालू के लाख प्रयास करने के बावजूद दमयंती जी कभी भी उसके कार्यों की और व्यवहार की प्रशंसा नहीं करती। शादी के बाद जब सालू गर्भवती हुई तो उसे लगा कि शायद अब उसकी सास के व्यवहार में कुछ परिवर्तन आए, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं हुआ, बल्कि वो उसे मानसिक तौर पर बहुत परेशान करने लगी। जैसे तैसे पहले बेटे का जन्म हुआ। ये सब आलोक भी देखता, लेकिन कुछ कहता तो घर में कलेश हो जाता, इसलिए वह चुप ही रहता। फिर नोएडा में गए सालू को कुछ ही समय हुआ था कि एक दिन सासू माँ ने फोन पर कहा, बहू तुम्हारे साथ मोहल्ले में जितनी भी शादी हुई थी उन सबके दो बच्चे हो गए हैं, लेकिन तुम तो एक ही बच्चा लेकर बैठी हुई हो। यह सुनकर सालू ने कोई जवाब नहीं दिया। जब उसने आलोक से इस बारे में कहा तो आलोक, देखो सालू, हम घर से बहुत दूर रहते हैं, सब कुछ हमें ही मैनेज करना है, और तुम्हें क्या लगता है कि दूसरा बच्चा होगा तो उसे कौन संभालेगा। किसी से सहायता की कोई उम्मीद मत रखना। लेकिन आलोक देखो ना, अब हमारा बेटा चार साल का हो गया है और दो बच्चे तो होने ही चाहिए, ताकि भविष्य में उनका सुख दुख बांटने के लिए कोई साथी तो हो। मानता हूँ सालू, लेकिन अभी तुम इस बारे में कुछ भी मत सोचो। फिर बार बार दमयंती जी फोन करके सालू को परेशान करती रहती। एक दिन सालू ने उनसे कहा, माँ जी आलोक बोल रहे हैं कि डिलीवरी व प्रेगनेंसी के समय कोई भी सहायता के लिए यहाँ नहीं आएगा। तब दमयंती जी ने मीठे शब्दों में कहा, तुम एक बार खुशखबरी तो सुनाओ, मैं सब छोड़कर तुम्हारे पास आ जाऊंगी। लेकिन सालू को आलोक की बात एकदम सही लगी, क्योंकि पहले बच्चे के समय पर वह सबको परख चुकी थी, इसलिए उसने सब बातों को इग्नोर करना शुरू कर दिया और निर्णय लिया कि वो तभी दूसरे बच्चे के बारे में सोचेगी जब उसका बेटा खुद के छोटे मोटे काम खुद से करने लगेगा। जब सोनू छह साल का हुआ तो एक दिन सालू ने अपनी सासू माँ को अपने गर्भवती होने की सूचना दी और पूछा, माँ जी आपने कहा था ना जिस दिन मैं खुशखबरी सुनाऊंगी उसी दिन आप आ जाएंगी। हाँ हाँ बहू, जरूर आऊंगी, कुछ दिन तुम रह लो तब आती हूँ। ऐसे ही महीने दर महीने निकलते रहे। कई बार उसकी हालत बहुत ज़्यादा नाजुक हुई और उस समय आलोक को ही ऑफिस से छुट्टी लेकर उसकी देखभाल करनी पड़ती। वह भी अपनी माँ से बार बार आने के लिए कहता।
लेकिन हर बार कोई ना कोई बहाना लेकर टाल मटोल करती रहती। एक बार आलोक को ऑफिस के काम से कुछ दिन के लिए बाहर जाना था तो उसने घर फोन करके कहा, माँ मुझे ऑफिस के टूर पर जाना है तो क्या आप यहाँ पर आ सकती हैं? जिससे कि सालू और सोनू की देखभाल हो पाए। हाँ बेटा, मैं आ तो जाती, लेकिन यहाँ से नोएडा थोड़ा दूर पड़ जाता है, पास में होता तो आ ही जाती, फिर यहाँ पर भी छोटी बहू और पोता है, उनको देखने वाला भी तो कोई नहीं है ना। इस पर आलोक को गुस्सा आया, माँ वहाँ पापा और छोटा भाई है ना। अगर मुझे जाना नहीं होता तो मैं आपको परेशान नहीं करता। अपनी माँ से कोई जवाब ना पाकर आलोक ने गुस्से में फ़ोन रख दिया। सालू ने भी आलोक को दिलासा दिलाया कि मैं खुद को और सोनू दोनों को संभाल लूँगी और यहाँ आसपास के लोग काफ़ी अच्छे हैं। कोई भी परेशानी होगी तो सब संभाल लेंगे, आप आराम से जाइए। लेकिन मन ही मन सोचने लगी कि जब ज़रूरत है तो कोई भी साथ देने को तैयार नहीं है। लेकिन उसने सोच लिया कि अब वह किसी के सहारे नहीं रहेगी। उसके पापा की तबीयत खराब रहती थी। वरना उसकी माँ ही आ जाती। खैर जैसे तैसे नौ महीने निकले। डिलीवरी की डेट से एक दिन पहले ही उसकी सास वहाँ पर आई, लेकिन सालू और आलोक की सब उम्मीदें टूट चुकी थीं। सालू ने एक स्वस्थ बच्ची को जन्म दिया, लेकिन सासू माँ बच्ची को हाथ भी नहीं लगाती। और पूरा दिन टीवी देखती रहती। आलोक ने ऑफिस से छुट्टी लेकर सब कुछ संभाला। उसे भी अपनी माँ पर बहुत गुस्सा आता, लेकिन कुछ कहता तो उसका असर भी नहीं होता था। बच्चे के बीस दिन होते ही सास ससुर दोनों वापसी की तैयारी करने लगे। बहू इतनी खुशी की बात है कि तुमने एक बेटी को जन्म दिया है और रिवाज के हिसाब से जो तुम्हारी ननद और मेरा हक बनता है वह फटाफट से मंगा दो तो मैं जाने की टिकट करा लेती हूँ। यह सुनकर सालू को बहुत गुस्सा आया। उसने कहा, रिवाज के हिसाब से तो दादी और बुआ का कई चीज़ों का फर्ज भी बनता है। ये सुनकर सासू माँ का मुंह बन गया और भला बुरा कहने लगी। खैर सालू को लेन देन से ज़्यादा अपनी बच्ची की होने की ज़्यादा खुशी थी, इसलिए सबने दे दिया। बेटी के छः महीने की होने के बाद सालू पहली बार उसे लेकर अपने ससुराल गई। वहाँ बाहर की कोई महिला आती तो उनके सामने दमयंती जी कहती। या तो मैं थी जो वहाँ पर चली गई, मैंने वहाँ जाकर सालू और पोती को संभाल लिया, वरना कौन उनकी देखभाल करता। कभी कहती कि मैंने तो अपनी पोती के होने पर उसे सोने की चेन और दस जोड़ी कपड़े दिए। सालू को उनका नेचर पहले से ही पता था। लेकिन न जाने क्यों अपनी बेटी के लिए उससे कुछ भी झूठ बर्दाश्त नहीं हुआ। दूसरों के सामने उसने अपने ऊपर जैसे तैसे संयम रखा। सबके जाते ही, क्यों इतना झूठ बोलती हैं माँ जी, मैंने देखा आपने कितना मेरा साथ दिया, आपने मेरी बेटी को हाथ तक नहीं लगाया। उसकी जो भी रस्में होती हैं वह भी नहीं निभाई। हाँ लेकिन नेग लेने के लिए आपने मुंह खोलकर सब बोल दिया। क्या दादी सिर्फ लेने के लिए ही होती हैं, जब आपकी फर्ज निभाने की बारी आती है तो आप चुपचाप वहाँ से निकल लेती हैं। दमयंती जी ने कहा, बहू आज तक तुमने मुझसे ऊंची आवाज़ में बात नहीं की और आज किस तरह की फालतू बातें कर रही हो। आपने ही मुझे बोलने के लिए मजबूर किया है। तब आप मेरे पीछे पड़ी हुई थी कि बहू दूसरा बच्चा कर लो, जिस दिन तुम खुशखबरी सुनाओगी।
मैं तुम्हारे पास तभी आ जाऊंगी। पूरे नौ महीने मैंने जैसे तैसे निकाले और तो और जब आलोक भी मजबूरीवश मेरे साथ नहीं थे, तब भी आपने यह नहीं सोचा कि अगर मुझे कुछ भी परेशानी होगी तो अनजान शहर में मैं किससे कहूँगी। आपकी हर ज़रूरत में मैंने आपका साथ दिया। लेकिन जब मुझे ज़रूरत थी तब आपने मेरा साथ क्यों नहीं दिया? कम से कम आई तो थी ना वहाँ पर तुम्हारी बेटी के होने पर। सासू माँ ने दो टूक जवाब दिया, सही कहा आपने, आप वहाँ मेरे लिए नहीं बल्कि समाज को दिखाने के लिए आई थी, क्योंकि यहाँ पर सब आपसे पूछते थे। कि बहू को बच्चा होने वाला है तो तुम वहाँ क्यों नहीं जा रही हो। जितनी आप सबके सामने अपनी तारीफ करती हो कि मैंने यह किया, मैंने वह किया, कि आपकी अंतरात्मा नहीं जानती आपने क्या किया और क्या नहीं। सालू ने कहा। ये सब सुनकर दमयंती जी हड़बड़ाकर बोली। बहुत बदल गई हो तुम बहू। हाँ माँ जी, आपने बिल्कुल सही कहा, मैं बदल गई हूँ, अपने लिए नहीं अपनी बेटी के लिए। मेरी बेटी ने इस दुनिया में आकर मुझे दिखावे के रिश्तों से रूबरू कराया है। अब मैं भी वैसा ही निभा पाऊंगी जैसा व्यवहार सब मेरे साथ रखेंगे। और यह कहकर सालू वापसी की तैयारी करने लगी। आशा करती हूँ दोस्तों आपको हमारी कहानी ज़रूर अच्छी लगी होगी। कहानी अच्छी लगी हो तो चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर ज़रूर करें। धन्यवाद।